माँ बाप की दुआ कभी खाली नहीं जाती, माँ की दुआ टाली नहीं जाती। बर्तन मांज कर भी तीन चार बच्चों को पाल लेती है, मगर तीन चार बच्चों से एक माँ पाली नहीं जाती। यही कुछ देखने को मिला हमें यहाँ के vridhashram में। तो हमने सोचा आज इनके लिए कुछ ऐसा काम करें जो इन्हें अच्छा लगे और एक काम नेकी की ओर आगे किया जाए। तो यहाँ पर आज मेरी पूरी टीम आ चुकी है और हमने सोचा आज हम इनके लिए एक बहुत ही शानदार और बहुत ही टेस्टी वेज पुलाव बनाएं। तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर बनाना शुरू किया। तो आज मैं आपको इस प्रोसेस में ये वेज पुलाव मैं कैसे बना रही हूँ वो भी दिखाऊंगी। तो यहाँ पर मैंने पहले पनीर को फ्राई करके उसे हल्के गुनगुने पानी में डाल दिया ताकि पनीर सॉफ्ट रहे और बड़े जो बुज़ुर्ग हैं उन्हें खाने में भी आसानी हो। फिर मैंने तेल में सारे खड़े मसाले डाले, साथ ही डाला मैंने हरी मिर्च, प्याज और इसे अच्छे से फ्राई करने के लिए मैंने स्टार्ट कर दिया। तो आज हम ये वेज पुलाव काफ़ी हेल्दी बना रहे हैं और उनकी सेहत को ध्यान में रखते हुए हमने काफ़ी सारी सब्जियां इसमें ऐड की हैं ताकि इन्हें थोड़ा पोषण भी मिले। और देखिए मेरी जो टीम है वो काफ़ी प्रोत्साहित होकर ये काम कर रही है क्योंकि ये एक नेक काम हम कर रहे हैं। साथ ही मैंने खूब सारे टमाटर डाले, फिर लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला और लहसुन अदरक का पेस्ट डालकर मैंने इसे अच्छे से भूना है। और फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने काफ़ी सारी सब्जियाँ ली है जिसमें गाजर, मटर, गोभी, आलू था, उसे अच्छे से धो लिया। इसके बाद हमने इसमें ये सारी सब्जियाँ, नमक डाल दिया और अब अच्छे से भून कर हम इसमें पानी डाल रहे हैं। तो यहाँ पर हमने देखी ये रेड कैप्सिकम भी डाली है। तो पूरे दिल के साथ, शिद्दत के साथ मैं और मेरी टीम काम कर रहे हैं। तो आज हमने यहाँ पर लगभग 50 टू 60 कंटेनर रखे थे। जितना हम खाना आज बना रहे थे उसमें ये जितने कंटेनर फिल हो जाए वो सारे कंटेनर लेके हम जाने वाले थे। तो यहाँ पर मैंने लगभग 5 किलो चावल को धोकर अच्छे से इसे, मतलब ये जो ग्रेवी हमने बनाई है उसमें हम डाल रहे हैं। और अब देखिए दोस्तों क्या शानदार कलर आ चुका है पुलाव का। मीन्स पुलाव अभी बना नहीं है, बस बनने जा रहा है। और फिर हमने इसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसे दम पर रखा और फिर लगभग 15 मिनट ऐसे धीमे आंच पर रखने के बाद ये हमारा जो वेज पुलाव था वो कंप्लीट हो चुका था। अब ऊपर से हमने और भी थोड़ा इसे गार्निश किया तो मैंने हरा धनिया, फिर फ्राई किए हुए जो पनीर थे उसे पानी से निकाल लिया था। फिर इसमें हमने थोड़े से फ्राई ऑनियन जिसे हम बरिस्ता कहते हैं वो भी डाला और थोड़े हमने काजू भी डाले। तो इस तरीके से लास्ट की गार्निशिंग कंप्लीट की और फिर इसे हमने दम पे रख दिया था। फिर जैसे ही ये पुलाव बना, हम सब ने मिलकर उसे कंटेनर में फटाफट डालना शुरू किया, क्योंकि हमने सोचा था कि ये जो कंटेनर है अच्छे गरम-गरम होने चाहिए और ये जब गरम होंगे और वो खाएंगे तो उन्हें ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो हमने फटाफट इसे पैक किया और जल्दी से जल्दी हम उसे देने के लिए, डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए जाने वाले थे। तो दोस्तों, ऐसे ही सोच अगर आप भी रखेंगे तो जो vridhashram की जितने भी पेरेंट्स हैं, जो भी माँ बाप वहाँ पर है, जो अपने आप को अकेला महसूस करते हैं, उन्हें थोड़ा अच्छा लगेगा। उनके साथ थोड़ा अगर आप टाइम बिताएंगे तो उन्हें वो अकेलापन या खालीपन नहीं लगेगा। फिर देखिए, सारे कंटेनर्स लेकर हम निकल पड़े थे। तो यहाँ पर जितने जो ओल्ड एज होम थे या फिर जो अनाथ बच्चे थे, जो भी हमें मिलेंगे, हम उनके लिए आज ये नेक काम करने वाले थे। इस छोटी कोशिश के लिए आप हमें कितने लाइक और स्टार देंगे कमेंट में ज़रूर बताना।
तो यहाँ पर आप
देख सकते हैं जैसे हम इस vridhashram में आए, इनके चेहरे पे वो उदासी देख के हमसे तो रहा ही नहीं जा रहा था, हमें बहुत बुरा लग रहा था। लेकिन यहाँ के जो सारे लोग थे, यहाँ की टीम इनका बहुत अच्छे से ध्यान रख रही थी, लेकिन फिर भी अपने बच्चों की कमी तो उन्हें हमेशा लगी ही रहती है। हमने उन्हें ये सारे कंटेनर दिए, लेकिन वो इतने ज़्यादा खुश है क्योंकि ये काफ़ी गर्म था और उन्हें खाने में काफ़ी मज़ा आने वाला था। तो वैसे तो उनका टाइम भी हो चुका था खाने का। फिर हमने ये सारे कंटेनर और भी जगह दिए, बहुत सारे कंटेनर थे तो हमने कुछ अनाथ बच्चों को भी दिए और इस तरीके से हमने आज का दिन तय किया।